आज के वीडियो में हम squares and square roots exercise 6.3 and question number six eight को सॉल्व करेंगे। ओके, Question Number eight क्या कह रहा है? 2025 plants are to be planted in a garden in such a way that each row contains as many plants as the number of rows. ठीक है, 2025 हमने प्लांट्स को प्लांट किया है एक गार्डन में। ठीक है, तो एक इस, इस तरह के एक मैनर में किया है जहाँ पर जो है ईच रो में, हर एक रो में उतने ही प्लांट्स होंगे जितने की जितने की रोज़ हैं टोटल। ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि ये कुछ रोज़ हैं। ठीक है, वन टू थ्री फोर है ना। हर एक रो में, जैसे मान लो कि एक रो में कितने हैं, वन टू थ्री फोर। ठीक है, चार प्लांट जो है प्लांटेड है एक रो में, तो टोटल रो चार ही होंगी, one two three four, like ये एक एग्जाम्पल है। ठीक है, अगर यहाँ पे एक रो में अगर चार प्लांट हुए हैं तो टोटल रो भी चार होंगी। ठीक है, यही यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि in such a way that each row contains as many plants as the number of rows. ठीक है, जितनी रोज होंगी उतने ही प्लांट्स प्लांट है। Okay, find the number of rows and the number of plants in each rows. ठीक है, क्या क्या फाइंड करना है? नंबर ऑफ रोज बतानी है and the number of plants, दो चीज़ें बतानी है। ठीक है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि जितनी नम जितने प्लांट्स लगाने हैं हमें, ठीक है, जितने प्लांट्स की जो भी संख्या होएगी, मान लीजिए एक्स है, ठीक है, और क्या कह रहा है दूसरा, number of rows, number of rows ये भी क्या होंगी, जितने प्लांट्स होंगे one two three four, like यहाँ पे मैंने गिनाया था उतनी ही one two three four rows होंगी। मतलब ये कह सकता हूँ कि जितने प्लांट्स उतनी रोज़, मतलब मैंने यहाँ पे प्लांट्स को एक्स मान लिया तो नंबर ऑफ रोज़ भी क्या होंगी, एक्स ही होंगी। ओके, दोनों चीज़ें सेम है यहाँ पे। ठीक है, तो अब मैं ये कह सकता हूँ, अगर आपको बताना होगा कि इन सारी रोज़ में कितने total number of plants plant हुए हैं। ठीक है, लाइक देखिए दूसरी रो में भी वन टू थ्री फोर। ठीक है, अब यहाँ पे इन दोनों रो में आप बता दीजिए कितने हुए, कैसे बताओगे आप? दो रो हैं और टोटल कितने हैं plants, one two three four, one two three four eight है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने बता दिया दो, दो रो में कितने हुए टोटल प्लांट, एक्स हुए, ओ सॉरी दो रो में कितने हुए प्लांट, टू इंटू जितने भी प्लांट थे उसका मैंने मल्टीप्लाई किया, टू इंटू एट सिक्सटीन हुए। इसी तरह से अब मैं ये कहूँ कि, कि आपको चार रो में बताना है, तो आप क्या करोगे, चार रो लिख ली, ठीक है, चार रो लिख ली है और चार रो लिख ली और हर एक रो में कितने हैं, चार हैं। ओके, ये एक रो के चार हैं, ठीक है। ओके, जैसे लेके ये कितना होगा, सिक्सटीन। ओके, मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया कि देखिए एक रो में कितना था, एक रो में है चार, तो ये हो गया फोर, है ना। एक रो में कितने चार, दो रो में कितने होंगे, दो रो। अभी देखिए यहाँ पे दो रो हो गए, दो रो हो गई हैं और प्लांट कितने थे, चार ही, तो यहाँ पे चार लिखना था मुझे, टू फोर ज़ा एट होगा, ठीक है। इसी तरह से मान लीजिए तीन रो हो गई और प्लांट कितने हो रहे थे, एक रो में चार थे, तो वो चार ही रहने देंगे हम, है ना, कि चार हैं, ये तो चार है। अब यही चीज़ यहाँ पे भी आ गई, दो हो गई, तीन हो गई, थ्री इंटू फोर यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा। इसी तरह से one two three four row हो गई और हर रो में कितने हैं, चार हैं, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ओके, तो सेम थिंग हम यहाँ पे भी करेंगे, ठीक है। हमें करना क्या है, एक, एक रो में कितने, अब देखिए यहाँ पे टोटल रो बतानी है, ठीक है। एक रो में कितने हैं प्लांट्स जो है, एक रो में एक्स हैं और तो टोटल नंबर ऑफ रोज कितनी है, एक्स है, और तो फाइनल कितने होंगे इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे दिया गया टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव लगे हुए हैं। ओके, तो मैं ये कह सकता हूँ कि x square is equal to two thousand twenty five, और आपको बताना भी क्या है, प्लांट्स बताने हैं, ठीक है, और आपको बताना क्या है, नंबर ऑफ रोज़ बतानी है, यही दोनों चीज़ें पूछी गई हैं, ठीक है। तो मतलब है कि हम एक एक्स की वैल्यू निकल आए हमारी, तो अपने आप ही दोनों प्लांट्स और नंबर ऑफ रोज़ दोनों ही पता चल जाएंगे, क्योंकि दोनों सेम ही आएंगी, ठीक है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि x is equal to under root twenty twenty five, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करना है, अगर आप इसको सॉल्व कर लेंगे under root twenty twenty five को, तो एक्स की वैल्यू आपको पता चल जाएगी। इसको सॉल्व करने के लिए हमने ऑलरेडी ही मेहनत कर रखी है पिछले वीडियोस में। क्या करते हैं हम, प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू अंडर रूट को सॉल्व करते हैं। Okay, twenty twenty five starting किससे करेंगे, फाइव से, क्योंकि वंस डिजिट पे यहाँ पे फाइव है, जो कि फाइव के टेबल में इजीली डिविजिबल है, ठीक है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फिर एक साथ दो डिजिट लेंगे तो बीच में ज़ीरो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, लास्ट में फिर से फाइव है तो बहुत ईजी पड़ेगा फिर से, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव। अब लास्ट में देखिए वन है तो ये मुझे पता है एट्टी वन जो है थ्री से कटता है, ओके, वन भी इसमें थ्री में ही आता है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन है ना, तो वहाँ पे वंस में मिल जाता है आपको वन। तो थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, देखिए आ गया।
थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है प्राइम फैक्टराइजेशन में कि यहाँ पे पेयर आना चाहिए तभी एक परफेक्ट स्क्वायर बनता है। ठीक है, यहाँ पे पेयर भी आ गए, ठीक है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो मेरा ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव आया है वो इन सबको आपस में मल्टीप्लाई करने पे आया। जी बिल्कुल आया। दो बार फाइव लिखा तो मैंने यहाँ पे इसको फाइव स्क्वायर लिख लिया, तीन बार दो बार तीन लिखा है तो मैंने इसको थ्री स्क्वायर, सेम लास्ट वाले को भी थ्री स्क्वायर, ठीक है। अभी एक साथ ऐसे इसको हम एक साथ लिख लेंगे, कैसे, five into three into three का होल स्क्वायर। अब होल स्क्वायर दूसरी साइड जाएगा तो क्या होता है, पावर हाफ हो जाती है, दूसरी तरफ जाती है, और इधर जो है पावर वन ही रहेगी, वन बचेगी, तो ये ऐसे ही का ऐसे ही रहेगा, जैसे है five into three into three वैसे ही रहेगा। और हाफ को हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट, है ना, और इसको हम आपस में मल्टीप्लाई करा देंगे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अब हमें इसकी वैल्यू पता चल गई, under root twenty twenty five की क्या आ रही है, फोर्टी फाइव। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव आई। तो हम कह सकते हैं प्लांट्स जो लगाए गए हैं वो फोर्टी फाइव होंगे और रोज़ भी कितनी होंगी, फोर्टी फाइव होंगी। अब हम चेक कर लेते हैं क्या इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करने पे फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव में यही तो कह रहा था कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया तभी देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव आया, और देखिए दोनों की वैल्यू सेम आई है एक्स एक्स, तो इनको आपस में मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं एक बार ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव आ रहा है कि नहीं, हमारा आंसर सही है कि नहीं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर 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 ज़ा सिक्सटीन, एटीन, तो ये आया फाइव टू टेन टू, एकदम करेक्ट है। मतलब ये, इसका मतलब है कि जो हमने एक्स जो सपोज किया था यहाँ पे, मान लीजिए एक्स की वैल्यू कुछ भी होती है, यहाँ पे हमने फाइंड आउट किया फिर एक्स को और वो फोर्टी फाइव आया, जो कि एकदम सही बैठ रहा है, जो मल्टीप्लिकेशन जो हमारे क्वेश्चन में दिया था स्टार्टिंग में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव है ना, जो टोटल प्लांट्स लगे हुए थे। तो होप सो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.